नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है NCERT के इस लाइव इंटरैक्टिव सेशन में। मैं सृजन राजपूत हूं और आप हमें देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 10 पर। ये एक लाइव इंटरैक्टिव सेशन है और ये हिंदी का सत्र है, इसलिए हम चाहेंगे कि आप भी अपने प्रश्नों के साथ हमसे ज़रूर जुड़ें। आइए पहले हिंदी के विषय को जानते हैं। हमारा आज का विषय है ये दंतुरित मुस्कान एवं फसल। आपकी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो से ये कविता ली गई है जिसे कवि नागार्जुन ने रचा है। तो जानेंगे ये दंतुरित मुस्कान और फसल कविता में क्या है कक्षा 10 के बच्चों के लिए। अगर आपके मन में विषय से जुड़ा कोई भी प्रश्न हो तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है eight eight double zero double four zero double five nine या फिर आप हमें मेल कर सकते हैं D T H dot class ten at the rate C I E T dot N I C dot I N पर। हमारे साथ अतिथि जुड़ चुके हैं एक्सपर्ट सर आशीष कुमार। आप ex J P F D E L N C E R T New Delhi से हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर, नमस्कार।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद मैम।
आशीष सर से पहले तो आज के विषय को जानते हैं कि ये दंतुरित मुस्कान आखिर होती क्या है और कवि नागार्जुन इस दंतुरित मुस्कान की ये जो कविता है जिसे उन्होंने रचा है, इसके जरिए हमारे कक्षा 10 के बच्चों को क्या सिखाना चाहते हैं।
जी, आज की जो हमारा पाठ है वो कक्षा दस की क्षितिज भाग दो से लिया गया है। नागार्जुन इसके कवि हैं। इन्होंने दो कविताएं इस आ, हमने ली हैं इनकी इस पाठ में, यह दंतुरित मुस्कान और फसल।
जी।
तो जो पहली कविता है उसमें हम देखेंगे कि कैसे छोटे बच्चे की जो जब दांत निकलना शुरू होते हैं तो उसकी जो मुस्कान होती है उसमें दांत दिखते हैं, वो किस तरह से लोगों को प्रभावित करते हैं और उसका क्या-क्या हमारे मस्तिष्क और मन पर प्रभाव पड़ता है। तो हम पहली कविता में तो ये देखेंगे और दूसरी कविता में हम देखेंगे कि फसल किस तरह से उगाई जाती है, क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, फसल को उगाने में क्या-क्या मेहनत लग रही है, श्रम किस तरीके का है, इसको दूसरी कविता के माध्यम से हम जानने का प्रयास करेंगे।
जी। जी, मुस्कान की हालांकि कई प्रकार हो सकते हैं। एक छुपी हुई मुस्कान है और एक खुशी, एक मुस्कान जो आपके अंदर से निकलती है। लेकिन यहाँ दंतुरित मुस्कान की बात हो रही है, जैसा कि सर ने बताया, जो छोटे बच्चे की एक प्यारी सी हंसी होती है जिस पर सबका मन हो जाता है, वही दंतुरित मुस्कान इस कविता का विषय है। आइए कविता को जानते हैं। जी सर।
हाँ, तो अभी हम कविता को जानने से पहले पहले ये जान लेते हैं, एक बार दोबारा से हम रिवीजन कर लेते हैं कि कविता आखिर होती क्या है।
जी।
क्योंकि जब हम साहित्य की बात करते हैं तो साहित्य में हम देखते हैं कि साहित्य को तीन भागों में विभाजित किया गया, जिसमें गद्य, पद्य और चंपू काव्य होता है।
हम्म।
तो अगर हम देखें कि मूल रूप से कि गद्य और पद्य में क्या अंतर है, तो हम पाते हैं कि गद्य जो है वो सीधा सीधा व्याकरणिक नियमों से घिरा होता है। यानी यदि हम कहें कि मैं जा रहा हूँ तो ये गद्य हो गया।
जी। हम्म।
यदि हम इसे व्याकरण के पक्ष से ना देखकर अलग हटा दें, व्याकरणिक रूप से अलग हटाते हुए कहें तो मैं ये भी कह सकता हूँ मैं जा रहा हूँ वहाँ।
हम्म।
तो जैसे ही मैं व्याकरण के नियमों से किसी भी वाक्य को या पंक्ति को अलग करता हूँ तो उसे हम पद्य के रूप में जानने लगते हैं।
हम्म।
तो ये एक पक्ष है कविता को जानने का कि कविता को हम कैसे पहचानें। तो कविता को पहचानने के लिए हम देखते हैं कि कोई भी वाक्य यदि व्याकरण के नियमों में नहीं घिरा हुआ है तो वो उसे हम निश्चित रूप से पद्य कह सकते हैं, कविता कह सकते हैं।
जी। हम्म। जी।
तो आज हम जो पाठ पढ़ने वाले हैं वो उसके कवि हैं नागार्जुन।
हम्म।
तो नागार्जुन को जानने से पहले हमें साहित्य के बारे में, हिंदी साहित्य की जो क्रम है उसको हम एक बार जान लेते हैं कि किस तरीके से कहाँ पर ना, नागार्जुन का स्थान है, कहाँ किस लिए उनको इतनी विशेषताओं के माध्यम से जाना जाता है, क्यों वो प्रचलित हुए।
जी।
तो हम देखते हैं बच्चों की हिंदी साहित्य का इतिहास जब शुरू होता है तो पहले आदिकाल, फिर भक्तिकाल जिसमें दो भाग आते हैं, मध्यकाल जिसमें दो भाग आते हैं, भक्तिकाल और रीतिकाल।
हम्म। जी।
उसके बाद हम देखते हैं आधुनिक काल है जिसमें हम भारतेंदु युग, उसके बाद द्विवेदी युग, फिर छायावाद की बात करते हैं।
हम्म।
और उसके बाद जब हम देखते हैं कि 1936 से 1943 का जो समय है उसे हम प्रगतिवाद के रूप में जान रहे हैं, जहाँ पर नागार्जुन को स्थान प्राप्त होता है।
हम्म। जी।
तो देर ना करते हुए हम सीधा कविता को देखते हैं एक बार।
हम्म।
यह दंतुरित मुस्कान, तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान।
जी।
अब ये नागार्जुन ने जिस तरीके से कविता को पेश किया है कि बच्चे की जो दंतुरित मुस्कान है वह किस प्रकार की है, उसमें हम देखते हैं कि जैसे ही बच्चे को आप दंतुरित मुस्कान को देखते हैं तो वो कह रहे हैं कि किसी ऐसे व्यक्ति जो मृत के समान है उसमें भी वह जान को डाल देता है।
हम्म। हम्म।
जैसे ही आप मुस्कुराते हुए बच्चे को देखते हैं तो उसमें मृतक में भी जान आ जाती है।
जी।
धूल धूसर तुम्हारे ये गात, छोड़कर तालाब में मेरी झोपड़ी में खिल रहे जलजात। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जलजात जो शब्द है वो कमल के लिए प्रयोग किया गया है।
हम्म। जी।
तो कवि कह रहे हैं कि आप बच्चे के जो धूली धूसर, मतलब यानी बच्चे में अगर बच्चा जब खेलता है तो हम देखते हैं कि कभी धूल लग रही है, कहीं मिट्टी लग रही है, तो उसके जो धूल धूली धूसर जो गाल वगैरह हैं या अन्य उनके जो भाग हैं उस पर जब धूल लग जाती है तो वो इस तरीके से हो जाता है कि मान लीजिए कि मेरी झोपड़ी के अंदर कमल का फूल खिल गया हो, इस तरह से प्रतीत होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कभी यहाँ पर कह रहा है कि झोपड़ी के अंदर यानी कि जब बच्चा चार दीवारी में या जहाँ भी वो खेल रहा है वो इस तरीके से प्रतीत हो रहा है कि मान लीजिए कि कमल है।
जी।
इसके बाद हम देखते हैं, परस पाकर तुम्हारा ही प्राण पिघल कर जल बन गया होगा कठिन पाषाण।
हम्म।
अब वो कह रहे हैं कि बच्चे का जब स्पर्श प्राप्त होता है तो आ, मतलब कठोर से कठोर जो पत्थर है वो भी पिघल कर बिल्कुल पानी की तरह पिघल जाता है।
जी। हम्म।
कह रहे हैं कि परस पाकर, यानी कि तुम्हारा स्पर्श पाकर जो प्राण है पिघल कर जल बन गया होगा कठिन पाषाण, यानी कि जो बहुत कठोर पत्थर भी है अगर वो बच्चे का स्पर्श पा लेता है, जो मुस, मुस्कान प्रस्तुत कर रहा है बच्चा, जिसकी दंतुरित मुस्कान है, उसका अगर स्पर्श प्राप्त कर लेता है तो पत्थर भी पिघल कर पानी के प्रतीत, पानी की तरह प्रतीत होता है।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
आगे देखते हैं। छू गया तुमसे कि झरने लग पड़े सिफालिका के फूल, बांस था कि बबूल। अब वो कह रहे हैं कि कोई भी व्यक्ति हो जो बांस या बबूल की तरह कठोर क्यों ना हो, क्योंकि आप देखते हैं कि समाज में जिस तरीके से उम्र बढ़ती जाती है तो व्यक्ति कठोरता की तरफ बढ़ते जाते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो वो कह रहे हैं कि बांस था या बबूल, यानी कोई भी व्यक्ति जो बांस या बबूल किसी भी तरह का हो, वो अगर तुम्हारी मुस्कान या तुम उसे छू लेते हो उस मुस्कान के साथ, तो वह सिफालिका के फूल, सिफालिका के फूल बहुत ही नाजुक होते हैं जो छूते ही मतलब गिर जाते हैं, जिसके रेशे बिखर जाते हैं।
जी। हम्म। जी। हम्म। बिखर जाते हैं। जी।
तो वो कह रहे हैं कि बांस था या बबूल, यानी कोई व्यक्ति बांस या बबूल किसी भी तरह का हो, बबूल में हम जानते हैं कांटे होते हैं, बांस एक कठोर लकड़ी के रूप में प्रयोग किया जाता है, घास जो जिसको हम कहते हैं।
हम्म। जी।
तो यदि वो किसी बच्चे की मुस्कान और बच्चा उसे छू ले तो वो वह भी सिफालिका की फूल फूल की तरह झड़ जाता है।
हम्म। जी।
तुम मुझे पाए नहीं पहचान, देखते ही रहोगे अनिमेष, थक गए हो आंख लूं मैं फिर। अब वो कह रहे हैं कि बच्चे के पास जब नागार्जुन जा रहे हैं, ये एक कल्पनात्मक रूप में आप सोचिए कि मान लीजिए आप बच्चे की तरफ जा रहे हैं, तो जैसे ही आप बच्चे की तरफ जाते हैं तो बच्चा आपको देखने लगता है, वो बिना पलक झल झपकाए आपको देखता ही रहता है, निरंतर आप आपको ही देख रहा है।
हम्म। हम्म।
तो वही वो कह रहे हैं कि तुम मुझे पाए नहीं पहचान।
जी।
तो इस तरीके से देख रहा है कि कवि को लग रहा है कि वो पहचानना चाह रहा है लेकिन पहचान नहीं पा रहा है।
हम्म।
तो उन्होंने लिखा है कि अनिमेष, अनिमेष का तात्पर्य यह है कि बिना पलक झपकाए लगातार ही देखना, देखते ही रहोगे अनिमेष, थक गए हो तुम, आंख लूं मैं फेर।
हम्म। जी।
तो वो कह रहे हैं कि अब जब तुम इतनी देर से देख रहे हो लगातार मुझे, तो निश्चित रूप से थक गए होगे, इससे पहले कि तुम और ज़्यादा थक जाओ मैं ही वहाँ से हट जाता हूँ।
हम्म। हट जाता हूँ।
तो कवि की ये जो कल्पना है, आप देखिए कि बच्चे के प्रति बिल्कुल सकारात्मक रूप में प्रस्तुत हुई है कि बच्चा जब सामने से देख रहा है, लगातार देखता जा रहा है, तो कवि को लग रहा है कि नहीं अब मुझे ही हट जाना उचित है, क्योंकि बच्चा लगातार देख रहा है तो कहीं ना कहीं उसको थकान ना हो।
हम्म। जी, बहुत खूबसूरत भाव है बच्चे के जो इस कविता के माध्यम से व्यक्त किए जा रहे हैं।
आगे जी बिल्कुल बिल्कुल।
क्या हुआ यदि हो सके परिचित ना पहली बार, यदि तुम्हारी माँ ना माध्यम बनी होती आज, मैं ना सकता देख, मैं ना पाता जान, तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान, धन्य तुम माँ भी तुम्हारी धन्य।
हम्म।
अब देखिए यहाँ पर माँ की बात की गई है कि जो माध्यम है बच्चे से मिलने का कवि का, वो माँ ही है, क्योंकि माँ से ही बच्चे, बच्चा प्राप्त होता है।
हम्म।
तो कवि जब माँ से माँ के पास जाता है और बच्चे को देखता है, उसकी दंतुरित मुस्कान को देखता है, तो वह पाता है कि एक माँ के माध्यम से उसका जुड़ाव पेश हो रहा है। यानी जब माँ के पास कवि गया तो उसके पास बच्चे को देखकर, उसकी जो खिलखिलाहट भरी मुस्कान है उसको देखकर कवि यह देखता है कि वो धन्य हो जाता है इस स्थिति को देखकर।
जी।
तो वो माँ को भी धन्यवाद कर रहा है कि धन्य तुम, तुम्हारी माँ भी धन्य। यानी माँ के साथ जब बच्चे को देख रहा है तो वो कह रहा है कि तुम तो धन्य हो ही, तुम्हारी दंतरित मुस्कान देखकर मुझे जो एहसास हो रहा है वो तो हो ही रहा है, तुम्हारी माँ के साथ तुमको देखकर जो एहसास हो रहा है वो अकल्पनीय है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं माँ के महत्व को भी कवि दिखाते हुए प्रस्तुत हो रहे हैं।
जी।
आगे देखते हैं। तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान, धन्य तुम, माँ भी तुम्हारी धन्य, चिर प्रवासी मैं इतर मैं अन्य, इस अतिथि में इत, इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क, उंगलियां माँ की कराती रही हैं मधु पर।
हम्म।
अब वो कह रहे हैं कि आ, मैं तो प्रवासी के रूप में रहा, अतिथि के रूप में रहा, तुमसे मिलना नहीं हो पाया कभी, इसीलिए तुम अतिथि की तरह व्यवहार कर रहे हो, मुझे निरंतर पहचानने का प्रयास कर रहे हो।
जी। हम्म। हम्म।
तुम्हारी ये जो दंतुरित मुस्कान है इसको देखकर मैं धन्य तो हो गया हूँ।
हम्म।
इस उसके बाद लिखा हुआ है, इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क। वो वो निश्चित रूप से कह दे रहे हैं कि नहीं, तुम्हारा इस मुझसे कोई सीधा संपर्क नहीं रहा, लेकिन तुम्हारी ये दंतुरित मुस्कान जो है वह मुझे तुम्हारी तरफ आकर्षित करती है।
हम्म। जी।
उंगलियां माँ की कराती रही मधु पर्क। अब देखिए यहाँ पर मधुपर्क जो शब्द है उसमें दही, घी, शहद, जल और दूध का वर्णन है, यानी कि जो जिसे हम मधुपर्क कह रहे हैं वह वास्तव में दही, घी, शहद, जल और दूध का मिश्रण है।
हम्म।
वो ये कह रहे हैं कि उंगलियां माँ की कराती रही मधुपर्क, यानी कि जो माँ की उंगलियां हैं वह निरंतर आपको मधुपर्क यानी इन सब का सेवन कराती रही हैं, जिसके माध्यम से आज आप एक दंतुरित मुस्कान को प्रदर्शित कर रहे हैं।
जी। हम्म। जी।
देखते तुम इधर कन की मार, और होती जब की आंखें चार, तब तुम्हारी दंतुरित मुस्कान मुझे लगती बड़ी छविमा छविमान।
हम्म।
जी।
अब वो कह रहे हैं कि जब हम कनकी मार, यहाँ पर एक शब्द है कनकी, कनकी का तात्पर्य यह है कि तिरछी निगाहों से।
हम्म। हम्म।
अब यह कल्पना कीजिए कि यदि बच्चा मान लीजिए गोद में है और वो तिरछी निगाहों से देख रहा है और मुस्का मुस्कुरा रहा है, उस आ, मतलब बिंब का यहाँ पर प्रस्तुत किया है बिंब को कि बच्चा गोद में है और एक तिरछी निगाह से देख रहा है कवि को और मुस्का मुस्कुरा भी रहा है।
हम्म हम्म। जी।
देखते तुम इधर कनकी मार और होती जब की आंखें चार, और जैसे ही मेरी आंखें तुमसे मिल जाती हैं, यह तुम्हारी दंतुरित मुस्कान मुझे लगती बड़ी छविमान।
हम्म। जी।
वो कह रहे हैं कि जैसी ही आंख से आंख मिलती है, तुम्हारी तिरछी निगाहों से मेरी निगाह मिलती है, तो ये जो दंतुरित मुस्कान है वो मेरे आ, मन को एकदम भा लेती है। तुम्हारी ये जो छविमान है, सुंदर मुस्कान है, वो मेरे मन को भा लेती है।
हम्म। जी, बहुत खूबसूरत।
तो दं, दंतुरित मुस्कान में कवि ने बिल्कुल इस तरह से प्रस्तुत किया है कि बच्चा जो है अगर मान लीजिए गोद में है या उसके दांत निकल रहे हैं, आप देखते हैं कि बच्चा गोद में है और धीरे धीरे मुस्कुरा रहा है, और कभी कभी आपने नोट किया होगा कि बच्चा तिरछी निगाहों से देख रहा है, तो जब तिरछी निगाह से देखता है और कोई सामने से देख लेता है तो अचानक से बच्चा हट जाता है, उस आ, मतलब लगातार देखने से हट जाता है।
हम्म। हम्म।
तो ये कहीं ना कहीं इस कविता में दिखाया है कवि ने, बिल्कुल सजीव वर्णन है, बच्चे जिस तरह खेल रहे हैं उस तरीके से बिल्कुल सजीव वर्णन किया गया है। इसके बाद हम दूसरी कविता की तरफ बढ़ते हैं जिसका शीर्षक है फसल।
जी।
तो बच्चों, आपने देखा होगा या शायद ना भी देखा हो कि फसल किस तरह उगती है, लेकिन जब आप इस कविता को पढ़ लेंगे, बहुत छोटी कविता है, दो ही भाग में इसको विभाजित किया गया है।
जी। हम्म।
तो जैसे ही आप इस कविता को पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं आप पाएंगे कि धीरे धीरे कैसे फसल उगाई जा रही है, उसमें किन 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 चीज़ों का, किन वस्तुओं का, किन लोगों का योगदान है, इस बात को जानना बहुत ही आसान हो जाएगा।
जी।
तो हम चलते हैं धीरे धीरे अब इस कविता को भी देख लेते हैं।
हम्म।
एक के नहीं, दो के नहीं, ढेर सारी नदियों के पानी का जादू। अब कवि यहाँ पर फसल के माध्यम से बता रहा है कि फसल जो है वो किसी एक नदी के नहीं, दो नदी के नहीं, लगातार कई सारी नदियों के पानी का जादू है। अर्थात क्योंकि जब हम फसल उगाते हैं और तो उसे सींचते भी हैं, पानी का जो योगदान है उसके महत्व को दिखाया है कि किस तरह फसल में पानी का योगदान होता है। फसल को बीज बोने से लेकर शुरुआत से हम पानी डालते हैं और अंत में भी कई बार पानी की आवश्यकता होती है तो पानी का छिड़काव या पानी डाला जाता है खेत के अंदर।
हम्म।
तो उन्होंने पानी के महत्व को दिखाया है कि नदियों का या अलग-अलग जो भी पानी के हमारे क्षेत्र हैं उनका जो योगदान है फसल को उगाने में वह किस प्रकार है।
जी। हम्म। जी।
एक के नहीं, दो के नहीं, लाख लाख कोटि कोटि हाथ हाथों के स्पर्श की गरिमा। अब आप देखते हैं, आपने देखा होगा कि जो खेत में कृषक काम करते हैं, किसान जो काम करते हैं या जो मजदूर काम करते हैं, तो किसी एक के हाथ की बात नहीं है, वो अनेक अनेक हाथ लगकर ही जो फसल जो शुरुआत में मान लीजिए कोई बीज डाल रहा है, उसके बाद कोई पानी डाल रहा है, कोई कटाई कर रहा है, कोई गुड़ाई कर रहा है, जो फसल के अन्य अन्य कार्य होते हैं वह अनेक लोगों के द्वारा किए जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो वही लिखा हुआ है कि लाख लाख कोटि कोटि हाथों के स्पर्श की गरिमा, यानी कि लाख लाख यानी अनेक अनेक लोगों, अनेका अनेक लोगों के द्वारा जो हाथों के स्पर्श से धीरे धीरे फसल बड़ी हो रही है, उसकी गरिमा की बात की गई है।
जी। हम्म, ये एक लंबा प्रोसेस है जब फ-, फसल हम तक आ रही है तो किसान के घर से भी कितने लोग हैं, या फिर वो कभी किसी ने ट्रक में अगर अपने डाली, वहाँ कुटाई बुनाई जितने भी उसके एक प्रोसेस है उसके ज़रिए वो हमारे तक फसल आ रही है।
जी अ, बिल्कुल बिल्कुल यही कवि का उद्देश्य है कि वो ये इस चीज़ को प्रदर्शित करे।
हम्म।
तो उन्होंने यही बताया कि कैसे कैसे धीरे धीरे बुआई से लेकर पानी की जो आवश्यकता है, कैसे कैसे लोगों के हाथ लगते जाते हैं और धीरे धीरे उस प्रोसेस में आती है कि जब हम उसे प्लेट में खाने के योग्य बना लेते हैं।
जी।
तो ये जो फसल को बढ़ने का पूरा प्रोसेस है या जो प्र, प्रक्रिया है, उसको कवि ने इस कविता के माध्यम से दिखाया है।
हम्म।
आगे देखते हैं।
जी।
एक ही नहीं, दो ही नहीं, हजार हजार खेतों की मिट्टी के गुण धर्म। अब यहाँ पर गुणधर्म का म, आ, मतलब है फीचर्स जो हैं, जो मिट्टी के जो आ, कहें कि रसायन तत्व हैं, उनके जो आ, उनके माध्यम से जिस तरीके से फसल विकसित होती है उसका वर्णन किया गया है कि एक की नहीं, दो की नहीं, हजार हजार खेतों की मिट्टी का गुणधर्म।
हम्म। हम्म।
यानी कि जब हम आ, हम प्लेट में खाना हम जब देखते हैं तो हम पाते हैं कि ए, कई जगह से खाना अलग अलग जगहों की मिट्टी का, कि कहीं से कुछ उग के आया है, कहीं से सब्जी आ रही है, कहीं से कुछ आ रहा है। तो वो कह रहे हैं कि हजार हजार खेतों की मिट्टी के गुणधर्म जो हैं वो एक साथ एकत्रित होते हैं हमारे प्लेट के अंदर।
हम्म।
तो हम पाते हैं कि फसल जो उग रही है धीरे धीरे, मान लीजिए कहीं पर गेहूं उग रहा है, कहीं चावल उग रहा है, या कहीं सब्जी उगाई जा रही है, कहीं दाल उगाई जा रही है, तो इन सब का जो मिश्रण है वो एक तरीके से हमें प्लेट के अंदर मिलता है।
हम्म।
तो वही यहाँ पर है कि हजार हजार खेतों की मिट्टी के गुणधर्म, यानी कि जो मिट्टी में पोषक तत्व हैं वह फसल के माध्यम से हमारे पास उपलब्ध हो जाते हैं।
हम्म।
आगे कविता को देखते हैं।
जी।
एक भाग तो आपने कविता का पिछला देख लिया कि किस तरीके से कविता में दिखाया कि फसल किस तरह किस तरह से विकसित हो रही है।
हम्म। जी।
आप कह रहे हैं कि फसल क्या है?
जी, यहाँ प्रश्न से ही आगे जोड़ा गया है कविता को।
जी बिल्कुल, क्योंकि बच्चों के लिए ये कविता है और बच्चों की ये समझना चाहिए कि फसल वास्तव में है क्या।
हम्म। जी बिल्कुल।
तो ये इस जानने के लिए मुझे लगता है कि इस कविता के माध्यम से शायद जाने, और मैं कोशिश करूंगा कि इस बात को जाने कि फसल किस तरीके से उगती है और विकसित होती है।
हम्म।
तो कहते हैं कि फसल क्या है, और तो कुछ नहीं है, वह नदियों के पानी का जादू है वह।
वो कह रहे हैं कि फसल क्या है, पहले ही सवाल कर रहे हैं और उसके बाद कह रहे हैं तो और तो कुछ नहीं है, वह नदियों के पानी का जादू है। वह वो कह रहे हैं कि अलग-अलग जो नदियों का पानी है जिससे सिंचाई की जा रही है, फसल वही है।
हम्म। जी।
दरअसल जो फसल को उगाने का प्रोसेस ही है, मैंने पहले बताया कि धीरे-धीरे जब बीज हम डालते हैं तो पानी से ही अंकुरित होना शुरू होता है।
हम्म।
तो उन्होंने पहली लाइन में ये कह दिया है कि फसल क्या है और तो कुछ नहीं, वह नदियों के पानी का ही जादू है।
हम्म। जी।
उसके बाद कह रहे हैं कि नदियों के पानी के जो पोषक तत्व हैं जिसके माध्यम से फसल विकसित हो रही है, वह सब जाके फसल में मिल जा रहे हैं और हमें फसल कहीं ना कहीं विकसित होती हुई नज़र आ रही है।
हम्म।
हाथों के स्पर्श की महिमा है। इसके बाद कह रहे हैं कि जैसे हमने देखा कि किसानों किस तरीके से फसल उगा रहे हैं, तो हाथों के हाथों के स्पर्श की महिमा, यानी कि जब बीज डाला जा रहा है शुरू से तो हाथों के माध्यम से बीज का छिड़काव कर रहे हैं, उसके बाद फसल उग रही है तो किसान उसको अपने बेटे के बेटे की तरह या मतलब अपने पुत्र पुत्री की तरह ही पालन पोषण करते हैं।
हम्म। हम्म।
उसके बाद कटाई और इन सब चीज़ों का प्रोसेस होकर ही हमें प्राप्त होती है।
हम्म।
तो वो कह रहे हैं कि हाथों के स्पर्श की महिमा है, अर्थात वो हाथों का स्पर्श ही है जिसके माध्यम से हम फसल को प्राप्त कर ले रहे हैं। भूरी काली संदली मिट्टी का गुणधर्म है। अब यहाँ पर वो बता रहे हैं कि अलग-अलग मिट्टी में किस तरह से अलग-अलग फसलों को उगाया जाता है।
हम्म।
हम देखते हैं कि कहीं किसी प्रकार की मिट्टी है, कहीं काली मिट्टी है, कहीं भूरी मिट्टी है, कहीं संदली मिट्टी। संदली का तात्पर्य यह है कि भूरे से थोड़ा और हो जाए, जैसे कि
संतरी सा रंग कुछ मिल जाए उसमें।
थोड़ा सा मतलब गेरुआ सा हो जाए तो हल्का, उस तरीके से संदली रंग का प्रयोग किया गया है कि मिट्टी का जो गुण है वो उसमें दिखने लगे।
हम्म। ठीक।
तो मिट्टी से हम देखते हैं कि कहीं किस मिट्टी में क्या उगाया जाता है, तो वही वहाँ पर है, भूरी काली संदली मिट्टी का गुणधर्म है, यानी जिस भी फसल को हम जिस मिट्टी में उगा रहे हैं उसका गुणधर्म उस फसल के माध्यम से हम तक प्राप्त होता है, क्योंकि जो फसल है वो उसी प्रकार की मिट्टी में उगाई जाती है जहाँ पर उसके अनुकूल वातावरण हो और उसके अनुकूल मिट्टी पाई जाए।
हम्म। हम्म। जी।
उसके बाद कह रहे हैं कि रूपांतर है सूरज की किरणों का, सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकन का। अब यहाँ पर सूर्य की किरणों का महत्व भी समझाते हुए वो कह रहे हैं कि ये जो बीज से लेकर पौधे की पौधे तक जो बन रहा है, जहाँ पर अनाज तैयार हो रहा है या फसल तैयार हो रही है, तो वो कह रहे हैं कि रूपांतर है सूरज की किरणों का, यानी जब बीज होता है उससे जब पौधा पूरा रूपांतरित होकर तैयार हो जाती है फसल, तो वहाँ तक के उस प्रोसेस को दिखाते हुए कह रहे हैं कि सूरज की किरणों का ही असर है कि आज ये जो बीज था वो आज एक फसल बन के तैयार हो गया है।
हम्म। हम्म।
दरअसल वास्तविकता भी यही है कि इस पृथ्वी पर जो भी चीज़ें हैं उनका विकास कहीं ना कहीं सूर्य के माध्यम, सूर्य की किरणों के माध्यम से हो रहा है।
हम्म।
उसके बाद कह रहे हैं सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकन का। हमने देखा होगा कि खेत में जो हवा चलती है तो फसल बिल्कुल लहराती है, तो कहीं ना कहीं वो कह रहे हैं कि सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकन का। तो क्यों ना हम हवा के महत्व को भी समझें और उसको जानने की कोशिश करें कि किस तरीके से सिमटा हुआ संकोच क्या है, कि हवा भी चल रही है तो उसको क्यों ना हम उसको, उसके महत्व को भी समझें।
हम्म।
तो यहाँ पर हम देखते हैं कि सबसे पहले पानी की बात हो रही है, उसके बाद हाथों के स्पर्श की बात हो रही है, उसके बाद मिट्टी की बात हो रही है, सूरज के किरणों की बात हो रही है और हवा की बात हो रही है।
जी। हम्म। हम्म।
तो हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं ये पंच तत्व के रूप में ही हमारे सामने प्रस्तुत हो रहे हैं फसल के माध्यम से।
हम्म।
तो कभी ना कहीं ना कहीं इस बात का ध्यान दिया है कि किस तरीके से विकसित हो रहे हैं फसल। तो बच्चों, ये फसल कविता है जिसके माध्यम से आपने देखा कि, कि किस तरह से फसल आ, को बीज से लेकर विकसित होते हुए आपने देखा।
जी। हम्म। सर, इन दोनों ही कविताओं को पाठ जो ये हमने दोनों कविताएं पढ़ी हैं, इन्हें पाठ्यक्रम 10 में, कक्षा 10 के बच्चों के पाठ्यक्रम में क्यों जोड़ा गया है? क्या महत्व है या फिर कहें कि क्या संदेश है जो बच्चों को इन कविताओं के माध्यम से नागार्जुन की जो रचित कविताएं हैं उनके जरिए देने का प्रयास हुआ है?
यदि हम पहली कविता को देखें, यह जो मुस्कुरान मुस्कुराहट के बारे में है, यह दंतुरित मुस्कान कविता का नाम है।
हम्म।
तो इस कविता को अगर हम देखते हैं तो कक्षा दस के जो बच्चे हैं उसमें एक समझ विकसित हो जाती है कि बच्चे को किस तरह से देखना है, उनके सामने छोटे बच्चे भी होते हैं।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं कक्षा दस के बच्चे इस बात को समझें कि दंतुरित मुस्कान का क्या महत्व है, वह किस किस चीज़ किस किस तरह से प्रभावित करती है और किस किस तरह से लोगों का मन मोह जाती है।
हम्म। जी, एक प्योर स्माइल है।
कि आप बिल्कुल बिल्कुल, जो क्योंकि जब बड़े होते जाते हैं जैसे जैसे हम, तो हम कहीं ना कहीं एक नकली मुस्कुराहट के बीच में फंस जाते हैं, जिसको यहाँ पर ना दिखाते हुए बिल्कुल जो असली मुस्कुराहट है उसको दिखाया है।
हम्म।
वहीं हम फसल कविता की बात करें तो फसल किस तरह से उग रही है और किस तरह से विकसित हो रही है उसको प्रदर्शित किया गया है कविता के माध्यम से, जो बच्चों को कहीं ना कहीं समझना चाहिए।
जी। जी।
और क्योंकि कक्षा दस के बच्चे हैं तो निश्चित ही उन्हें जानना चाहिए कि फसल किस तरह विकसित होती है।
जी, तो बच्चों कक्षा 10 के लिए आज हमने हिंदी के इस सत्र में दो कविताएं पढ़ी, एक रही ये दंतुरित मुस्कान और दूसरी फसल। इन्हें दोनों ही कविताओं को नागार्जुन द्वारा रचित किया गया है और आशीष सर ने हमें इस कक्षा के ज़रिए, सत्र के ज़रिए जो है इन कविताओं को समझाया। सर, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी बहुत।
नमस्कार। बच्चों, आप यूं ही हमसे जुड़े रहिएगा क्योंकि अगला सत्र जो रहेगा कक्षा 9 के बच्चों के लिए रहेगा। साइंस का विषय है और टॉपिक है शारीरिक शिक्षा और व्यक्तित्व विकास। तो ये सत्र बस कुछ ही मिनटों में आपके साथ होगा, तो यूं ही ई विद्या चैनल्स के जरिए हमसे जुड़े रहें। एक और ज़रूरी सूचना, ये ई कंटेंट प्रतियोगिता से संबंधित है।
आप सभी अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं और हमें बताते हुए ये बहुत खुशी हो रही है कि C I T N C R T इस वर्ष के लिए अखिल भारतीय बच्चों की शैक्षिक ई कंटेंट प्रतियोगिता की घोषणा कर चुका है। यदि आप एक शिक्षक हैं, शिक्षक प्रशिक्षक हैं, छात्र या स्वतंत्र शैक्षिक ई कंटेंट निर्माता हैं, तो आप इस प्रतियोगिता के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ ई कंटेंट भेजने के लिए आमंत्रित हैं। अधिक जानकारी के लिए और प्रवेश पत्र के लिए कृपया आप सी आई ई टी की वेबसाइट पर जाएं और स्क्रीन पर दिखाए जा रहे क्यू आर कोड को भी आप स्कैन कर कर वेबसाइट तक पहुंच सकते हैं। आपकी प्रविष्टियां हम तक पहुंच जाएं, इसके लिए अंतिम तिथि जो निर्धारित की गई है वो 20 जनवरी 2024 की है। तो इसी के साथ मैं सृजन राजपूत चाहूँगी कि आप हमारे सत्रों से तो यूं ही जुड़े रहें और अपने ज्ञान के जो एक माध्यम है हमसे जुड़ने का ज्ञान, उसे बढ़ाते रहें और अपने प्रश्नों को भी हम तक पहुंचाते रहें। मैं आपसे चाहूँगी अनुमति, कुछ ही समय में दूसरे सत्र के साथ आपसे फिर जुड़ते हैं। नमस्कार।